Hello everyone, कैसे हैं आप सब? और आप सभी का स्वागत है हमारे channel Karma Ayurveda cancer hospital में, जहां पर हम आपके लिए कैंसर से जुड़े कई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। ऐसे ही हमारे आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गन्ने के जूस का सेवन कैंसर पेशेंट्स के लिए कैसा है। तो चलिए जानते हैं। गन्ने का जूस पीने से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी से बचा जा सकता है। इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, आयरन और मैग्नीशियम होता है, जो कैंसर से बचाने में सहायक होता है। खासकर प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर के लिए गन्ने का रस काफ़ी फायदेमंद होता है। गन्ने का रस आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है, जिससे आप कम बीमार पड़ते हैं। साथ ही गन्ने का रस आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देता और आपको कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी से दूर रखता है। बात अगर कैंसर के मरीजों की करें तो कैंसर के मरीज गन्ने का रस पी सकते हैं, लेकिन हमने आपको हमेशा बताया है कि सभी मरीजों के रिपोर्ट्स एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं, इसलिए ज़रूरी है कि आप एक बार अपने डॉक्टर की एडवाइस लें। साथ ही अपने आहार में कोई भी बदलाव अपनी रिपोर्ट के अनुसार करें। इसलिए कैंसर के मरीजों को डॉक्टर की सलाह लेकर ही गन्ने का रस पीना चाहिए। उम्मीद है आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप या आपका कोई अपना कैंसर रोग से पीड़ित है तो आप कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको कैंसर से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और यह उपचार पूरी तरह प्राकृतिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको सफल इलाज के साथ साथ बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप कैंसर की किसी भी समस्या से परेशान हैं तो आप हमें व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। तो आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में।